babar azam की अगुवाई वाली पाकिस्तान टीम ने वर्ल्ड कप 2023 में बेहद ही खराब प्रदर्शन किया, जिसके बाद babar azam ने कप्तानी से इस्तीफा देने का फैसला किया। babar azam ने तीनों फॉर्मेट की कप्तानी से इस्तीफा दे दिया है। बाबर के बाद टेस्ट क्रिकेट में शान मसूद और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में शाहीन शाह अफरीदी कप्तान बनने की रेस में सबसे आगे हैं। बाबर ने खुद सोशल मीडिया के जरिए कप्तानी से इस्तीफा देने की जानकारी साझा की। babar azam को 2019 में पाकिस्तान टीम का सबसे पहले उन्हें टी ट्वेंटी प्रारूप का कप्तान बनाया गया। इसके बाद वो वनडे और 2021 में टेस्ट के कप्तान बने। कप्तानी का पद छोड़ने के बाद बाबर ने सोशल मीडिया पर लिखा, मुझे वो पल अभी भी साफ याद है जब पीसीबी की ओर से 2019 में मुझे पाकिस्तान की कप्तानी करने के लिए कॉल आया था। पिछले चार सालों में मैंने मैदान पर और बाहर कई उतार चढ़ाव का अनुभव किया है, लेकिन मैंने पूरे दिल से और पूरी लगन से पाकिस्तान के गौरव और सम्मान को बनाए रखने का लक्ष्य रखा है। उन्होंने आगे लिखा, व्हाइट बॉल फॉर्मेट में नंबर वन पर पहुंचना कोच, प्लेयर्स और टीम मैनेजमेंट का सामूहिक प्रयास था, लेकिन भावुक पाकिस्तानी फैंस का इस सफर के दौरान अटूट सपोर्ट के लिए आभार व्यक्त करना चाहूंगा। पूर्व पाक कप्तान ने आगे लिखा, आज मैं सभी फॉर्मेट में पाकिस्तान के कप्तान के तौर पर इस्तीफा दे रहा हूं। यह मुश्किल फैसला है, लेकिन मुझे लगता है कि ये इसके लिए सही वक्त है। साथ ही बाबर ने लिखा, मैं प्लेयर के रूप में तीनों फॉर्मेट में पाकिस्तान के लिए खेलना जारी रखूंगा। मैं नए कप्तान और टीम को अपने अनुभव और समर्पण से सपोर्ट करता रहूंगा। मुझे यह महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपने के लिए मैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को हार्दिक धन्यवाद देना चाहता हूं। babar azam की कप्तानी में पाकिस्तान ने 20 टेस्ट मैच खेले और 10 में जीत हासिल की है। 6 मैच में पाकिस्तान को हार मिली, 4 मैच ड्रॉ रहे। वहीं वनडे में बाबर ने 42 मैचों में कप्तानी की, इसमें से पाकिस्तान ने 26 मैच जीते और 14 में हार मिली, एक मैच टाई रहा और एक का कोई नतीजा नहीं निकला। वहीं टी ट्वेंटी में बाबर पाकिस्तान के लिए सबसे ज्यादा मैचों में कप्तानी करने वाले और सबसे सफल कप्तान हैं। बाबर ने टी ट्वेंटी में 71 मैचों में कप्तानी की और पाकिस्तान ने 42 मैच जीते। 23 मैचों में पाकिस्तान टीम को हार मिली, 6 मैचों का कोई नतीजा नहीं निकला। हालांकि पिछले बीते कुछ दिन पाकिस्तान क्रिकेट के लिए बेहतर नहीं रहे हैं। एक तरफ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की सिलेक्शन कमेटी को निलंबित कर दिया गया, उसके पहले इंजमामुल हक ने इस्तीफा दे दिया था और अब पाकिस्तान के कप्तान babar azam ने अपना इस्तीफा देके कहीं न कहीं पाकिस्तान क्रिकेट की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। इस पर आप सभी का क्या मानना है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।